Hello and welcome back everyone. This is Mohammad Shahbaz Alam and you are watching Ramadan Tutorial, your door to the future. Madhyamik का syllabus 50% कम कर दिया गया है, माध्यमिक का syllabus 30% कम कर दिया गया है। माध्यमिक एग्जामिनेशन के दौरान आप लोगों के syllabus 50% से ज़्यादा रिड्यूस हो सकते हैं। इस तरह के कुछ इन्फॉर्मेशन हमारे पास है। इन इन्फॉर्मेशन के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे कि क्या ये सही है या गलत। सिर्फ माध्यमिक नहीं बल्कि WBCHSE का एग्जाम जो है वो भी डिले होगा। WBCHSE का एग्जाम आने वाले साल में, वेस्ट बंगाल बोर्ड का एग्जामिनेशन आने वाले साल में डिले हो जाएगा, अपने डेट को चेंज कर चुका है। इन सारे क्वेश्चन का आंसर हम लोग आज के वीडियो में जानने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो में इन डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। सिलेबस रिडक्शन और डेट एग्जामिनेशन से रिलेटेड बहुत सारे कमेंट हम लोगों ने रिसीव किए थे। इस टॉपिक के डिस्कशन में मैं सबसे पहले आपको बता देना चाहूंगा कि सिलेबस रिडक्शन से रिलेटेड और एग्जाम के डेट से रिलेटेड बंगाल बोर्ड ने अभी तक कोई भी रिटर्न नोटिफिकेशन नहीं पब्लिश की है, जिस बारे में कुछ भी कहना बस अटकलें लगाना है। लेकिन उन अटकलों के पीछे कुछ हमारे पास बेस है जिनके बेसिस पे हम बात करेंगे। मैं जो भी डिस्कशन करूंगा मैं उसके पीछे अपना जो रीजन है वो मैं आपको बताता हुआ चलूंगा। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सिलेबस रिडक्शन के बारे में। सिलेबस रिडक्शन 50% होने वाला है या 30% होने वाला है। इस बात को इस तरह से समझ लीजिए कि सिलेबस रिडक्शन का मतलब, सबसे पहले तो अपने मन से ये डाउट हटाइए कि सिलेबस रिडक्शन मतलब आपके अगर मैथमेटिक्स में 26 चैप्टर्स है तो 13 चैप्टर बाद दे दिया जाएगा, इनकेस 50% हो रहा है तो, और रिमेनिंग 30 चैप्टर्स होगा, चाहे वो 50% रिडक्शन हो या वो 30% रिडक्शन हो। आपके चैप्टर्स को कंप्लीटली बाद देना ये बहुत कम चांसेस है। जो होने वाला है वो कुछ इस तरह से होने वाला है कि जो आपके चैप्टर्स है उस चैप्टर के अंदर जो कंटेंट है उन कंटेंट को कम कर दिया जाएगा, जिस बेसिस पे आपके सिलेबस को रिड्यूस किया जाएगा। यहाँ पर 50% सिलेबस को रिड्यूस करना मतलब कंटेंट में हर एक चैप्टर से कम कर पाना, इट्स ह्यूज थिंग। तो मुझे नहीं लगता कि बोर्ड ऐसे किसी आइडिया के साथ आने वाली है। बोर्ड किस आइडिया के साथ आने वाली है ये तो वो तब डिसाइड करेगी जब फाइनल सब कुछ वो कर पाएगी, सब कुछ डिजाइन कर लेगी। अभी फिलहाल सिर्फ हम अटकलें लगा सकते हैं। सिलेबस रिडक्शन के बारे में जो बात मैंने आपसे कही, क्या आधार है उसका, मैं क्यों ऐसा कह रहा हूं, मैं इसके लिए आपको अपना प्रूफ बताना चाहूंगा। रिसेंटली हम लोगों ने एक वीडियो पब्लिश किया था जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसे जाके देखिएगा। वहां पर WBCHSE के लिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स है उस पर हम लोगों ने वीडियो बनाया था कि WBCHSE के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स के लिए बोर्ड ने इस साल अपनी बुक पब्लिश की है, जिसमें उन लोगों ने बता दिया है कि जो पिछले 4-5 महीने में हमारे सिलेबस ठीक तरीके से पढ़ाई नहीं हो पाई है, स्कूल में नहीं क्लासेस हो पाए हैं, तो कौन से कॉन्टेंट है जिनको आपको पढ़ना है। बाजार में जाने पर बहुत तरह के अलग अलग बुक्स मिलते हैं जो आपको कंफ्यूज करते हैं, जो आपके पढ़ाई को खराब करते हैं। आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स सबके लिए उन लोगों ने Class 12 के लिए उन लोगों ने बुक पब्लिश की है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको डाउनलोड कैसे करना है उसका वो उस, उसके बारे में मैंने बता दिया है। हमारे वेबसाइट पे जाके आप उन वीडियो, आप उन नोट्स को भी डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल वो नोट हमारे वेबसाइट पे अपलोडेड है। अपार्ट फ्रॉम that वो WBCHSE के N I C dot in पे वाले वेबसाइट पे भी अवेलेबल है।
सर्वर क्रैश हो जाने की वजह से वहां पर कुछ लोग डाउनलोड नहीं कर पाए थे, इसलिए मैंने उसे अपने सर्वर पर भी रखा हुआ है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। क्लास 10 के लिए अभी तक हमारे पास ऐसा कुछ नहीं है। तो वहां जब आप लोग देखोगे तो आप लोगों को ये पता चलेगा कि बोर्ड ने जो बुक पब्लिश किया है उसमें हर एक चैप्टर को इंक्लूड किया है। अगर बोर्ड ने हर एक चैप्टर इंक्लूड की हुई है यानी कि वो सिलेबस रिडक्शन नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर कि वो सिलेबस रिडक्शन फ्यूचर में करेंगे तो वो डिटेल सिलेबस दे देंगे, जिसके बेसिस पे पता चल जाएगा ओके इन क्वेश्चंस पर नहीं जोर देना, इन क्वेश्चन पे जोर देना है। यहाँ पर ये कहना कि 50% सिलेबस बिल्कुल बात दे दी जाएगी चैप्टर में से, ये बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। हो सकता है कुछ 2-3 चैप्टर्स बाद हो जाए, लेकिन वो भी मैथमेटिक्स के केस की मैं बात कर सकता हूँ, फिजिक्स की नहीं। फिजिकल साइंस के अगर बुक की बात करें तो वहां पर जहां पर हमारे पास टोटल 8 चैप्टर्स है, जिसमें 8 चैप्टर सिर्फ केमिस्ट्री का आता है, तो केमिस्ट्री में कुछ भी बात देने के लिए नहीं है, लेकिन फिजिक्स में से कुछ चैप्टर्स बात दी जा सकती है। अब बात दी जा सकती है, ये करना सही नहीं होगा, इसलिए वो वहां पर कुछ टॉपिक्स को बात दे देंगे जिसके बेसिस पर आप डिस्कशन करेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं लाइट बोलूँ तो लाइट वाले चैप्टर में हम लोगों ने देखा बहुत सारे कंटेंट थे, तो वहां पर हो सकता है उन्होंने रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन को पढ़ाने के बाद लेंस को ड्रॉप कर दिया, ह्यूमन आई को ड्रॉप कर दिया, उसे नहीं पढ़ने के लिए कहा, उसे बात दे दिया। इस तरह से वो एक नया सिलेबस डिजाइन करके हम लोगों को इन्फॉर्म करेंगे, जिसके बेसिस पे हम लोगों को अपना प्रिपरेशन करना होगा। सिलेबस रिडक्शन का मैटर जो कि 50% रिड्यूस होगा या 30% रिड्यूस होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। अगर आप लोग मुझसे ये सवाल चाहते हैं कि सर क्या सिलेबस रिडक्शन जरूरी है, तो मेरा भी आंसर होगा हाँ, सिलेबस रिडक्शन जरूरी है। बोर्ड का भी यही कहना है और मेरा भी यही मानना है कि सिलेबस रिडक्शन इसलिए जरूरी है कि बाकी सारे लोग जो लोग ट्यूशन से कर भी ले रहे हैं, हम गांव के क्षेत्र में अगर जाएं तो ग्रामीण क्षेत्रों में हम देखेंगे कि वहां पर हमारे पास इंटरनेट की अवेलेबिलिटी बड़ी कम होती है। जियो का नेटवर्क, एयरटेल का नेटवर्क, मैं किसी पर्टिकुलर नेटवर्क की बात नहीं करूंगा, किसी किसी जगह पर बहुत वीक कंडीशन में होता है जिससे आप इंटरनेट एक्सेस नहीं कर सकते। व्हाट्सएप मैसेजेस वगैरह तो भी चल जाते हैं, लेकिन वीडियो कॉल और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करके वीडियो क्लासेस का अटेंड कर पाने नहीं पॉसिबल होते। तो सिर्फ नोट बेस पे अगर पढ़ाई हो जाती तो फिर हम लोगों को स्कूल सिस्टम की जरूरत ही क्या थी। इसलिए इस साल के लिए स्पेशली मुझे लगता है कि सिलेबस रिडक्शन होना चाहिए। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में, एग्जाम डेट पोस्टपोन के बारे में। देखिए, एग्जाम डेट पोस्टपोन इस बात पे डिपेंड करता है कि क्या हमारा सिलेबस रिड्यूस हो रहा है। अगर हम लोग सिलेबस रिड्यूस कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम लोगों को पढ़ने का प्रॉपर टाइम नहीं मिला है। तो अगर पढ़ने का प्रॉपर टाइम नहीं मिला, इसके लिए सिलेबस रिड्यूस कर दिया जा रहा है, तो फिर एग्जाम पोस्टपोन क्यों करें? कोई तुक नहीं बनता ना उसके पीछे। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि एग्जाम पोस्टपोन तब होगा जब सिलेबस रिडक्शन होगा। पोस्टपोन अगर हो जाता है तो सिलेबस रिडक्शन की बात नहीं उठती, और अगर सिलेबस रिडक्शन कर दी जाती है तो फिर पोस्टपोन करने का कोई मतलब नहीं होता। तो ये बात याद रखिएगा। इसके अलावा मैं एक और बात बताऊं, फिर भी पोस्टपोन होने के चांसेस है। क्यों है? इसलिए है पोस्टपोन होने के चांसेस क्योंकि आप लोग देख रहे होंगे, नोटिस कर रहे होंगे कि अभी तक कोरोना वायरस के जो केसेस है वो बिल्कुल भी कंट्रोल में नहीं है, रैपिडली इंक्रीज कर रहे हैं। इस पॉइंट ऑफ टाइम पे, इस सिचुएशन पे अगर हम लोग ये सोच लें कि हम लोग सब कुछ प्लान्ड मैनर में करेंगे तो पॉसिबल नहीं है। हम लोग यहाँ पर प्लान्ड मैनर में काम नहीं भी कर सकते हैं, तो हो सकता है हमारे सारे प्लान्स जो इस साल अब तक फेल होते हुए आए हैं वो आने वाले टाइम पे भी फेल होते रहे। इसीलिए मैं आप लोगों को ये समझाना चाहूंगा कि सिलेबस रिडक्शन और एग्जाम के पोस्टपोन से रिलेटेड जो आपके डाउट है, जो क्वेरीज है, आई होप कि मैं इस चीज को समझा पाया हूं।
अगर आपको ये सब समझ में आ जाता है तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ इसे जरूर शेयर करें, जिनको भी इस मैटर पे डाउट है वो इस डाउट को क्लियर कर ले, क्योंकि ये जानना बहुत ज़रूरी है यहाँ पर कि सिलेबस रिडक्शन कितना इंपॉर्टेंट होने वाला है और सिलेबस रिडक्शन से क्या इफेक्ट पड़ने वाला है। आप देख रहे थे Ramadan tutorial, मैं हूं मोहम्मद शाहबाज आलम। अगर ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, ना पसंद आने पर डिसलाइक करके जरूर बताएं वीडियो में क्या प्रॉब्लम है जिन्हें हमें इंप्रूव करें। Thank you so much, see you in the next class.